Hello friends, welcome to my channel. I am Poonam Dua and आज हम कवर करने जा रहे हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट इंडियन राइटर जिनके नाम को सुनकर कई बार एक डाउट होता है कि whether he is Indian or not, but yes he is very much Indian, born and brought up in India and write for Indian people, specifically Indian children. Video का कंटेंट आप बहुत अच्छे से जानते हैं, हम पूरा टेक्स्ट पढ़ेंगे, उसको एनालाइज करेंगे और आपको एग्जाम में किस तरीके से आंसर करना है that also we will do. RUSKIN BOND का इंट्रोडक्शन भी आपको देना है, बिल्कुल ब्रीफ देना होगा। मैं आपको थोड़ा सा डिटेल्ड इंट्रोडक्शन देती हूँ क्योंकि उस डिटेल में से आपको फिर जितना भी याद रह जाए that is your luck. तो जैसे ही आपको एक्सट्रैक्ट एनालाइज करेंगे कि येस CHERRY TREE में से लिया गया, you will write this extract has been taken from CHERRY TREE written by very popular writer RUSKIN BOND. RUSKIN BOND, who is a famous author and Indian despite his British uh, descent, and furthermore he is highly influential in the development of literature among children in India. तो इतना इंट्रोडक्शन लिखेंगे भी तो मोर देन इनफ होगा। इसके अलावा अगर आपको कुछ फेमस वर्क्स उनके याद रह जाते हैं so that will be as I say icing on the cake. कुछ पॉपुलर वर्क्स हैं उनके, द ब्लू अम्ब्रेला जिस पर एक मूवी भी बनाई जा चुकी है, फ्लाइट ऑफ पिजन्स पर भी जुनून नाम की एक मूवी बनाई जा चुकी है, वेग्रेंट्स इन द वैली। बहुत ही पॉपुलर ये वर्क्स हैं उनके, अगर आप नाम याद रख पाएँ तो that will be a really good thing. पहले हम स्टोरी का इंट्रोडक्शन देखेंगे। आप CHERRY TREE का जब मेंशन करेंगे कि this extract has been taken from CHERRY TREE written by RUSKIN BOND, the story which is about a 6-year-old boy named Rakesh. The book opens with him eating cherries while walking home from Mussoorie Bazaar. तो इतना इंट्रोडक्शन आप लिख सकते हैं और CHERRY TREE की बेसिक थीम आपको करते करते पता चल ही जाएगी, वो भी आप मेंशन कर सकते हैं। हमारे पास थीम है स्ट्रगल की, थीम है रेजिलियंस की, डेडिकेशन की, कॉन्फ्लिक्ट की भी, ग्रोथ की भी। ये सभी थीम्स अपने आप को कैसे जस्टिफाई करती हैं वो आपको स्टोरी पढ़ते पढ़ते पता चल जाएगा and you will be able to write all these words with full confidence. अब हम टेक्स्ट पढ़ेंगे, फुल टेक्स्ट। फुल टेक्स्ट पढ़ने के क्या बेनिफिट्स होते हैं? एक तो ये कि आपको कहीं से भी कोई भी एक्सट्रैक्ट आए आप आइडेंटिफाई कर पाएंगे, एंड सेकेंड जब आप फुल टेक्स्ट पढ़ते हैं उससे बेटर अंडरस्टैंडिंग किसी भी पर्टिकुलर पीस ऑफ राइटिंग की नहीं हो सकती। जब हम एमसीक्यू सॉल्व कर रहे थे लास्ट JSSC एग्जाम में, तब मैंने आपको हर चीज़ के फुल टेक्स्ट नहीं करवाए थे क्योंकि आपको एमसीक्यूज आते हैं, आपको एक्सट्रैक्ट एनालाइज करने का, आइडेंटिफाई करने का कोई क्वेश्चन नहीं आता और plus syllabus was very vast. लेकिन अब हम जा सकते हैं फुल टेक्स्ट के लिए क्योंकि ये आपका थियरी सब्जेक्टिव पेपर है। सब्जेक्टिव पेपर में फुल टेक्स्ट की बहुत ज़्यादा नीड होती है।
One day when Rakesh was six, he walked home from Mussoorie Bazaar eating cherries. बिल्कुल सिंपल सेंटेंस है, समझ आ रहा होगा। They were little sweet, little sour, small bright red cherries which had come all the way from Kashmir Valley. थोड़ी खट्टी थोड़ी मीठी ब्राइट रेड चेरीज जो कि कश्मीर वैली से आई थी। As simple as that. Rakesh Himalayan foothill में रहा करते थे। There were not many fruit trees और सॉइल बहुत हार्ड था। ड्राई कोल्ड विंड्स थी जो कि ग्रोथ को हिंडर करती थी, ग्रोथ ऑफ प्लांट्स को हिंडर करती थी। But on the more sheltered slopes there were forests of oak and deodar. तो कुछ ऐसे स्लोप्स थे, कुछ ऐसी पहाड़ की ढलानें थी जहां पर ओक और देवदार पाए जाते थे। These are the trees. Rakesh अपने ग्रैंडफादर के साथ मसूरी के आउटस्कर्ट्स में रहा करते थे, जहां से जंगल की शुरुआत होती थी। और उनके फादर मदर एक छोटे से विलेज में रहते थे 50 माइल्स अवे, जहां पर कि वो कुछ क्रॉप्स को ग्रो किया करते थे, maize and rice and barley in a narrow terraced field on the lower slopes of the mountain. लेकिन उस विलेज में कोई स्कूल नहीं था। राकेश को एजुकेशन की ज़रूरत थी, तो पेरेंट्स को लगा कि एजुकेशन के लिए बच्चे को उसके ग्रैंडफादर के पास छोड़ देते हैं। तो जैसे जैसे राकेश की स्कूल गोइंग एज ने अप्रोच किया, they sent him to stay with his grandfather in Mussoorie. Grandfather एक रिटायर्ड फॉरेस्ट रेंजर थे। उनकी एक छोटी सी प्यारी सी कॉटेज थी टाउन के बाहर। राकेश एक दिन अपने स्कूल से घर आ रहे थे तो उन्होंने चेरीज खरीदी। He paid 50 पैसे फॉर द बंच। अभी 50 पैसे कुछ नहीं है, लेकिन उन दिनों बहुत हुआ करते थे। It took him about half an hour to walk home and by the time he reached the cottage there were only 3 cherries left. 3 cherries ही बची थी, खाते खाते आ रहे थे। You can imagine the scenario. अब ग्रैंडफादर को देखा, देखकर भी ऑफर ना करें तो बदतमीजी कहलाएगी। ऑफर कर दिया। Grandfather took one cherry and Rakesh promptly ate the other two. बाकी दो भी ना ले ले, इतने अच्छे से एक चाइल्डिश फियर को दिखाया है हमारे राइटर ने। And he kept the last seed in his mouth for some time, rolling it round and round on his tongue until all the tang, all the taste had gone. तो सीड को भी उन्होंने बहुत अच्छे से, अ, चबा चबा कर उसका टेस्ट फील किया जब तक उसका टेस्ट चला नहीं गया। He kept on keeping the seed in his mouth. Then he placed the seed on the palm of his hand and studied it. उसको देखने लगे, उसका अध्ययन करने लगे सीड का। Are cherry seeds lucky? Rakesh ने अपने ग्रैंडफादर से पूछा, क्या इनसे कोई लक आती है किसी के पास, अपने पास रखे तो? Of course, then I keep it. तो ग्रैंडफादर ने जवाब दिया, हाँ सच में। और राकेश ने कहा मैं इसको रख लूंगा। लेकिन देखिए कितनी अच्छी सीख दी ग्रैंडफादर ने, nothing is lucky if you put it away. Just अपने पास रख कर छोड़ दो, कुछ भी लकी नहीं होगा। If you want luck you must put it to some use.
तो दादाजी ने नसीहत दी, प्लांट करो इसको, और राकेश को भी बड़ी जल्दी समझ भी आ गई और इंटरेस्ट भी आया। उन्होंने एक छोटा सा फावड़ा या कुदाल, जिस जो भी आप कह सके, वो उठाया और क्यारी खोदनी शुरू कर दी। Hey not there, said grandfather, I've sown mustard in the bed. Plant it in that shady corner where it won't be disturbed. तो दादाजी ने वो पर्टिकुलर कॉर्नर भी दिखाया जहाँ पर कि सो किया जाना चाहिए इस सीड को। Rakesh went to corner of the garden where the earth was soft and yielding. He did not have to dig. He pressed the seed into the soil with his thumb and it went right in. तो राकेश ने उस सॉफ्ट सी मिट्टी में उस बीज को दबा दिया। फिर राकेश जी ने अपना लंच किया, चले गए खेलने के लिए cricket with his friends and forgot all about the cherry seed. भूल ही गए। When it was winter in the hills, a cold wind blew down from the snows and went woo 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 through the deodar trees and the garden was dry and bare. आप में से जिसने भी मेरे साथ JSSC की PREPARATION की है या literature की वजह से मेरे साथ कभी भी जुड़े रहे तो वो इस वो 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 को एनालाइज कर लेंगे। This is the literary device onomatopoeia. तो राकेश को, राकेश ने पहले तो क्रिकेट में इंटरेस्ट लिया, भूल ही गए, और फिर ऐसा टाइम आया जब बहुत हवाएँ चलने लगी, ठंडा मौसम आ गया। In the evenings, grandfather told Rakesh stories, stories about people who turned into animals and ghosts, who lived in trees and beans that jumped and stones that wept, and in turn Rakesh would read to him from the newspaper. तो ये उनकी दिनचर्या बताई गई है, उनका एक शेड्यूल बताया गया है। राकेश को दादाजी कहानियाँ सुनाया करते थे, एनिमल्स की, गोस्ट्स की, ट्रीज की, और राकेश बदले में न्यूज़पेपर पढ़कर अपने दादाजी को सुनाया करते थे। ग्रैंडफादर की आईसाइट काफ़ी वीक हो चली थी, न्यूज़पेपर खुद से नहीं पढ़ पाते थे। राकेश को न्यूज़पेपर बहुत बोरिंग, बहुत डल लगता था, लेकिन क्या करें, स्टोरीज भी तो सुननी थी बदले में। तो स्टोरीज के बदले में ग्रैंडफादर को क्या चाहिए था, सिर्फ news. They knew it was spring when the wild duck flew north again to Siberia. तो आपने शायद ये वाइट डक देखी होंगी जो कि साइबेरिया फ्लो करती हैं, साइबेरिया से इंडिया आती हैं, इंडिया से साइबेरिया जाती हैं। Early in the morning when he got up to chop wood and light a fire, Rakesh saw the V-shaped formation streaming from northwards, the calls of the birds carrying clearly through the thin mountain air. तो V-shaped formation birds की दिखाई गई। इस तरीके से बर्ड्स अपना ग्रुप बनाकर चलते हैं ना, कभी आपने देखा हो तो आसमान में। तो राकेश को कुछ बर्ड्स दिखाई दिए and it was very beautiful scenario.
One morning in the garden he bent to pick up what he thought was a small twig, टहनी, and found to his surprise that it was well rooted. तो उन्हें लगा कि एक छोटी सी टहनी पड़ी है, मैं इसको उठाकर फेंक देता हूँ। जब हाथ लगाया और खींचने की कोशिश की तो अंदर से रूट से जुड़ी हुई थी। He stared at it for a moment, then ran to fetch grandfather, calling, Dada, come and look, the cherry tree has come up. वो उनके CHERRY TREE में से निकली हुई ही एक टहनी थी। What cherry tree? Asked grandfather, who had forgotten about it. वो भी भूल चुके थे। The seed we planted last year. Look, it has come up. तो हमने जो बीज बोया था लास्ट ईयर, देखो उसमें से छोटा सा पौधा उगाया है। राकेश तो पूरे तरीके से झुक गए उस ट्री पर और ग्रैंडफादर भी, और दोनों बड़े ही उत्साह से उस फोर इंचेस ट्री को देख रहे थे और ग्रैंडफादर ने रिकॉग्नाइज किया कि येस, ये CHERRY TREE ही है। कंफर्म कर दिया और राकेश को कहा कि अब तुम्हें इसे पानी देना चाहिए every now and then. Rakesh तो भागकर अंदर गए और एक बाल्टी भर के पानी लेकर आ गए, बकेट ऑफ वाटर। अब दादाजी ने कहा कि इसको डुबाओगे क्या, डोंट ड्राउन इट, सिर्फ स्प्रिंकल करो। राकेश ने स्प्रिंकल किया और उस ट्री को, छोटे से ट्री को मार्बल से सर्कल भी कर दिया। ब्यूटीफुल भी लग रहा होगा देखने में। और राकेश को लगा कि ट्री को भी अपनी प्राइवेसी की ज़रूरत है, तो that was the answer. Grandfather ने जब पूछा कि व्हाट आर पेबल्स फॉर, छोटे छोटे पत्थर रख दिए for privacy. He looked at the tree every morning, but it did not seem to be growing fast. एक एक्साइटमेंट हो जाती है ना जब हम आ, कभी आप एक पौधा लगाकर देखिएगा, अपने हाथों से पौधा लगाएंगे तो आपको काफ़ी एक्साइटमेंट रहेगी कि when will it grow up. So he stopped looking at it except quickly. तो उनको लगा कि बार बार देखता हूँ ना, शायद इस वजह से ग्रो नहीं होता है। And after a week or two, when he allowed himself to look at it properly, he found that it had grown at least an inch. तो शायद चार इंच से पाँच इंच का हो चुका है। उन दिनों मानसून भी जल्दी आ गया और राकेश स्कूल से घर, घर से स्कूल जाते थे तो रेन कोट में, गम बूट्स में। Ferns sprang from the trunks of the trees, strange looking lilies came up in the long grass. तो पेड़ पौधे फल फूल रहे थे, लिलीज आ रहे थे। And even when it wasn't raining, the trees dripped and mist came curling up the valley. अगर बारिश नहीं भी होती थी तो ओस की बूंदें गिरती थी पत्तों से और वैली जो थी that was completely covered in mist. CHERRY TREE के लिए मौसम बहुत ही अच्छा था और इसी मौसम में CHERRY TREE grew quickly in this season. It was about two feet high. Can you imagine? Four inches का हमें मिला था जब इंट्रोड्यूस करवाया गया था. Now it is 24 inches. When a goat entered the garden and ate all the leaves, such a bad thing. Only the main stem and two thin branches remained. Never mind, said grandfather, seeing that Rakesh was upset. It will grow again. Cherry trees are tough.
तो वो टफनेस राकेश को सिखाई उनके ग्रैंडफादर ने कि कोई बात नहीं, ये रफ एंड टफ ट्री है और बड़ी ही जल्दी दोबारा उग जाएगा। It is kind of a metaphor with life too कि लाइफ में कोई भी परेशानी आए तो आप हार मानकर नहीं बैठ सकते। You need to grow again, you need to fight with the circumstances. CHERRY TREE को अभी थोड़ा और सफ़र करना बाकी था। Towards the end of the rainy season new leaves appeared on the tree. लेकिन एक वुमेन जो आसपास की घास काट रही थी अपना एक औजार लेकर, स्काइथ दैट इज कॉल्ड, उन्होंने CHERRY TREE को भी कट कर दिया, कट इन टू। ग्रैंडफादर ने देखा, बहुत गुस्सा हुए, लेकिन गुस्सा होने का कोई फायदा नहीं था। The damage could not be repaired. अब तो राकेश बहुत उदास थे। Maybe it will die soon, maybe, but the CHERRY TREE had no intention of dying. तो यहाँ भी दादाजी ने एक नई सीख दी कि CHERRY TREE तो इतना रफ एंड टफ है कि it will tolerate even this attack and it will not die. वापस गर्मी आ गई। By the time summer came round again it had sent out several new shoots with tender green leaves. तो नई नई पत्तियाँ आ चुकी थी। Rakesh had grown taller too. He was eight now, a sturdy boy with curly black hair and deep black eyes, blackberry eyes, grandfather called them. तो ग्रैंडफादर ने मेटाफोरिकली राकेश की आईज को नाम दिया ब्लैकबेरी आईज। जैसे हम कहते हैं ना आँखों की खूबसूरती को बताने के लिए सागर जैसी गहरी आँखें, तो उस तरीके से ग्रैंडफादर को अपने ग्रैंडसन की आँखें ब्लैकबेरी फ्रूट के जैसी लगती थी। उसी मानसून राकेश अपने मदर फादर से मिलने के लिए भी गए और उनके मदर फादर तो हैं ही फार्मर्स, तो they were busy in planting and plowing and sowing. He was thinner but stronger. एक एज ऐसी आती है ना, बच्चे थोड़े से कभी कभी कमज़ोर हो जाते हैं when they start gaining height, तो थोड़े से थिन हो गए थे लेकिन स्ट्रॉन्ग थे। When he came back to grandfather's house at the end of the rains to find that the CHERRY TREE had grown another foot. It was now up to his chest. Rakesh की खुद की चेस्ट तक वो ट्री आने लगा था। Even when there was rain, जब बारिश होती थी, राकेश तब भी ट्री को पानी दिया करते थे, just to make the tree feel that I am there for you. One day he found a bright green praying mantis perched on a branch, peering at him with bulging eyes. Rakesh let it remain there. It was the CHERRY TREE's first visitor. Mantis इस तरीके का क्रीचर होता है जो कि ग्रोन अप वेजिटेशन के पास जाते हैं। तो एक सिंबोलिज्म हुआ कि वो ट्री ग्रो अप हो चुका था और वो ट्री अब एक ऐसा ट्री था जो कि क्रीचर्स को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहा था, वो क्रीचर्स जो कि वेजिटेशन की तरफ जाते हैं।
नेक्स्ट विजिटर थे एक कैटरपिलर। राकेश ने उन्हें रिमूव किया और उनको धमकी दी, come back when you are a butterfly. Winters भी उस सीजन में जल्दी आ गए थे। CHERRY TREE थोड़ा सा बेंट हो गया था स्नो की वजह से। माइस आ गए थे कुछ जिन्होंने शेल्टर लिया था घर की कॉटेज की रूफ पर, और रोड्स ब्लॉक हो गई थी स्नो की वजह से। न्यूज़पेपर भी नहीं आया, जिसकी वजह से ग्रैंडफादर थोड़े से ग्रम्पी हो गए थे, थोड़े से चिड़चिड़े हो गए थे। और उनकी स्टोरीज के एंड, जो स्टोरीज वो राकेश को सुनाया करते थे, वो थोड़े से अनहैप्पी होने शुरू हो गए थे because he himself was unhappy. February में राकेश का बर्थडे था। He was nine and the tree was four approximately, but almost as tall as Rakesh. One morning when the sun came out, grandfather came into the garden. Let some warmth get into my bones. कुछ मैं अपनी यू नो बॉडी तक सूर्य की गर्मी पहुंचा दूं। He said. He stopped in front of the CHERRY TREE, stared at it for a few moments and then called out, Rakesh, come and look, come quickly before it falls. तो राकेश को किसी वजह से उन्होंने बुलाया, किस वजह से, let us see. ट्री पर छोटे-छोटे पिंक फ्रूट्स आने लगे थे, blossoms. Rakesh and grandfather gazed at the tree as though it had performed a miracle. आपके भी लगाए हुए किसी ट्री पर अगर फ्रूट्स आने लगेंगे, फ्लावर्स आने लगेंगे, तो you will also feel very happy. There was a pale pink blossom at the end of a branch और अगले साल तो और ग्रो होने लगा tree. And suddenly the tree was taller than Rakesh. Rakesh से भी बड़ा हो गया हाइट में। ऑल्दो ट्री की एज राकेश की एज की लगभग हाफ थी। And then it was taller than grandfather. Grandfather जो कि वहाँ के ओक ट्री से, कुछ ओक ट्री से थोड़े से बड़े थे in age and height both. धीरे धीरे राकेश ने भी ग्रो होना शुरू किया। He could run and jump and climb trees as well as most boys and he read a lot of books, although he still liked listening to grandfather's tales. तो राकेश ने अपने आसपास के बाकी लड़कों की तरह ग्रो होना शुरू किया, बुक्स खुद से पढ़ने शुरू कर दिए, लेकिन अभी भी पसंद था उन्हें कि ग्रैंडफादर ही कहानियां सुनाएं। In the CHERRY TREE, bees came to feed on the nectar in the blossoms and tiny birds pecked at the blossom, blossoms and broke them off. But the tree kept blossoming right through the spring and there were always more blossoms than birds. तो CHERRY TREE ने बहुत कुछ सहा, बीज आते थे, कुछ बर्ड्स आते थे, लेकिन CHERRY TREE ने ग्रो किया और करता रहा। That summer there were small cherries on the tree. Rakesh tasted one and spat it out. It is too sour. ये तो खट्टे हैं. They will be better next year, said grandfather. But the birds liked them, especially the bigger birds such as bulbuls and scarlet minivets. तो कुछ बर्ड्स को वो खट्टे फ्रूट्स पसंद आते थे and they fluttered in and out of the foliage feasting on the cherries. तो कुछ बर्ड्स ऐसे थे जिन्होंने रेगुलर उन चेरीज को खाना शुरू कर दिया।
बुलबुल एंड स्कारलेट मिनिवेट्स ये दोनों ही पाए जाते हैं इंडियन हिली एरियाज में, स्पेसिफिकली जहाँ पर वेजिटेशन ज़्यादा होती है। On a warm sunny afternoon when even the bees looked sleepy, बड़े ही आलस वाले दिन चल रहे थे। Rakesh was looking for grandfather without finding him in any of his favourite places around the house. Then he looked out of the bedroom window and saw grandfather reclining on a cane chair under the cherry tree. There is just the right amount of shade here. तो वो CHERRY TREE अब फल फूल पत्तियां इनके अलावा शेड भी प्रोवाइड करने लगा था। That is what RUSKIN BOND wants to say. Said grandfather की अच्छी छाया आती है यहाँ पर। And I like looking at the leaves. They, they are pretty leaves, said Rakesh, and they are always ready to dance if there is breeze. तो यहाँ पर देखिए कितने अच्छे से पर्सोनिफिकेशन का यूज किया गया कि हवा चलती है तो ये पत्तियां हमेशा डांस करने के लिए तैयार रहती हैं। ग्रैंडफादर अंदर आ गए। Rakesh went into garden and lay down on the grass beneath the tree. Tree के पास की घास पर लेट गए। He gazed up through the leaves at the great blue sky and turning on his side, he could see the mountains striding away into the clouds. वहाँ का मौसम, वहाँ का एनवायरनमेंट सब कुछ देख रहे थे राकेश वहाँ घास पर लेटे लेटे। He was still lying beneath the tree when the evening shadows crept across the garden. Grandfather आए वहाँ पर, came back and sat down beside Rakesh and they waited in silence until the stars came. आप इमेजिन करिए ये पूरा सिनेरियो। तो सितारों के आने तक का वेट किया उन्होंने। In the forest below the crickets and cicadas, creatures की बात की जा रही है छोटे छोटे, began tuning up and suddenly the tree was full of the sound of insects. Beautiful सा एनवायरनमेंट और विदाउट पोल्यूशन का एक एनवायरनमेंट, पहाड़ों में आप हैं और वहाँ पर एक ट्री को एंजॉय कर रहे हैं। उस ट्री पर छोटे छोटे कीड़े आ जाते हैं जो कि एक नेचुरल प्रोसेस है और अपनी आवाज़ें करते हैं। वो आवाज़ें भी बहुत ब्यूटिफाई करती हैं एनवायरनमेंट को। अब राकेश का एक सवाल, there are so many trees in the forest, what is so special about this tree, why do we like it so much? क्योंकि हमने खुद प्लांट किया है इसको। And that was actually the reason. Grandfather ने कहा कि that is why it is very special. अब देखिए कहानी क्या सीख देती है, अभी भी हम टेक्स्ट एनालाइज ही कर रहे हैं। क्या सोचा राकेश ने, एक छोटे से सीड से इतना बड़ा tree. Said Rakesh, and he touched the smooth bark of the tree that had grown. He ran his hand along the trunk of the tree and put his finger to the tip of a leaf. I wonder, is this what it feels to be God? उसके बाद उन्होंने ऐसी लाइन बोली कि गॉड ने भी अपनी कितनी सारी क्रिएशंस की हैं, राइट? तो गॉड को भी ऐसा ही फील होता होगा हमें क्रिएट करके, जैसा कि मुझे एट प्रेजेंट फील हो रहा है इस ट्री को टच करके।
तो अब देखते हैं स्टोरी की क्या सीख है, क्या कंक्लूजन है। अब हम लोग टेक्स्ट एनालाइज नहीं कर रहे हैं, कंक्लूजन देख रहे हैं पूरी स्टोरी का। The story clearly emphasizes the importance of all these qualities in human life. Bond between Rakesh and cherry tree, care and nurture अगर आप किसी चीज़ की करते हैं वो ग्रो होती है। और आप कभी भी एक गार्डियन का रोल प्ले कर सकते हैं जो कि राकेश जैसे छोटे से बच्चे ने कर दिया। Another theme of the story is the ability to start something new. और अगर ट्री को देखा जाए तो ट्री में कितनी कैपेसिटीज थी अपनी एडवर्सिटीज के साथ भी ग्रो करने की। ट्री पर अटैक हुए, शुरुआत में काट भी दिया गया, but the tree kept growing. I hope आप ये एक्सट्रैक्ट अच्छे से आइडेंटिफाई कर पाएंगे। और जैसा कि मैं आपको हमेशा कहती हूँ कि आज तो कर लेंगे, लेकिन जब मिक्स्ड मर्ज करके आपको एक्सट्रैक्ट दिए जाएंगे तब भी आपको आइडेंटिफाई करना है, ऐसी कैपेसिटी बनानी है आपको अपनी। किस तरीके से आंसर लिखना है that has been told in many previous videos. यहाँ से शुरुआत कीजिए। Extract is taken from either it is essay और स्टोरी और POETRY, किसी के लिए भी आपको आरटीसी आता है तो ऐसे ही आपको आंसर करना है। Brief introduction about the writer, brief introduction about that piece of text, और उसके बाद पैसेज में जो गिवन है उसको एक्सप्लेन कर दीजिए। वीडियोस पर अपने कमेंट्स देना मत भूलिए। कमेंट्स आप लोग जब प्रोवाइड करते हैं ना तो एक एंकरेजमेंट आता है, एक यू नो किक मिलता है और वीडियोस और, और सोर्स मटेरियल्स आपके लिए क्रिएट करने का। Otherwise it feels very monotonous. तो जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं प्लीज़ अपने कमेंट्स ज़रूर लिखिए।